कुछ लोगों को बैंगन पसंद नहीं है, अगर वे हमारी दादी के तरीके से बनी बैंगन की ग्रेवी एक बार खा लें, तो वे बैंगन की ग्रेवी पसंद से खाने लगेंगे, बैंगन को काट कर फैला कर और नमक लगा कर, तेल में कल कर, मसाले को पीस कर, जब हमारी दाद बैगन को डालकर हमारे लिए बैगन की ग्रेवी बनाती हैं तो वे बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे जब दही चावल के साथ खाया जाए तो यह और भी स्वादिष्ट होता है। चार कमाटर, करी पत्ते, एक लहसुन, एक सो ग्राम छोटे प्यास, एक सो ग्राम बड़े प्यास, अद्रक और एक चम्मच सॉम्फ। अब सभी आवश्चक मसालों को पीसना शुरू करते हैं। अद्रक, लहसुन, इन दोनों को सिल्बटा में डाल कर पीसना शुरू कर देंगे। अद्रक और लहसुन के साथ सॉम्फ भी डाल कर पीसना शुरू कर देंगे। अद्रक और लहसुन को पीसने के बाद अब लाल मिर्च को पीसना शुरू कर देंगे। अब इसमें धनिया भी डाल कर अच्छे से पीसना शुरू कर देंगे। लाल मिर्च और धनिया को भी अच्छी तरह से पीस लिया गया है। अब तमातर को अच्छे से निचोर कर। इन्हें भी सिल्बट्टा में डाल कर पीसना शुरू कर देंगे। कमातर को अच्छी तरह से पीसने के बाद अब बड़े प्यास को पीसना शुरू देंगे। सारे मसाले को इस कर तयार कर लिया गया है। अब बर्तन के गरम होने के बाद इसमें थोड़ा सा तेल डाल दें। अब बैगन को अच्छे से काट कर फैला कर नमक लगा कर तेल में डाल ले। बैगन को तेल में तल कर अच्छे से पिघलने से पहले निकालने। बैगन को सही रूप में तल लिया गया है। अब बैगन की ग्रेवी के लिए मसाले को तलना शुरू करते हैं। जब बर्तन गरम हो जाए तो उसमें थोड़ा सा तेल डाल कर सरसों डाल दें। सरसों के अच्छे से तल जाने के बाद इसमें पिसा हुआ अद्रक और नहसुन डाल दें। अब इसमें कुछ करी पत्ते डाल दें। अब कुछ छोटे प्यास डाल लें। अब पिसा हुआ बड़े प्यास डाल दें। फिर पिसा हुआ टमाटर भी डाल लें। जब टमाटर तल रहे हुँ तो उसमें पिसी हुई लाल मिर्च और धनिया डाल दें। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लें। जाज करने के बाद थोड़ा सा नमक भी डाल लें। कमाटर अच्छे से तल गए हैं। अब तेल में तले हुए बैगन डाल ले। बैगन को मसाले के साथ अच्छी तरह मिलाने के बाद इन्हें चूरहे से उतार दे। अब बैगन की ग्रेवी तयार है। हमारी दादी बैगन की ग्रेवी को कई तरह से बनाती है। ये भी उन्ही में से एक है। इस बैगन की ग्रेवी को जब दही चावल के साथ खाया जाए तो यह स्वादिष्ट होता है। इसे पुराने चावर, रसम और सभी के साथ चकना के रूप में भी खाया जा सकता है। यह बैंगन की ग्रेवी बहुत ही स्वादिश्ट होती है।